तो आज हम लोग आंसर जानेंगे कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सवालों का, जैसे कि क्या थॉर और Superman snap को सरवाइव कर सकते हैं? डूम्सडे और थॉर के बीच में फाइट होकर तो कौन जीतेगा? क्या Superman एक न्यूट्रॉन स्टार को सरवाइव कर सकता है? और क्या मैजिक सचमुच में Superman की वीकनेस है? तो बिना किसी देरी के
चलिए शुरू करते हैं।
तो पहला सवाल है कि क्या थॉर और Superman snap को सरवाइव कर सकते हैं? तो पहले बात करते हैं थॉर की। तो हाँ, Thor snap को सरवाइव कर सकता है। आप सुनिए कि यहाँ पर हल्क ने क्या कहा।
But the radiation's mostly gamma.
तो इन्फिनिटी गॉन्टलेट में अधिकतर जो एनर्जी है वो गामा है, और थॉर ने पहले भी गामा रेडिएशन से हुए इफेक्ट को सरवाइव भी किया है और खुद को हील भी किया है। क्या मतलब कि आपको याद नहीं कि जब थॉर ने एक न्यूट्रॉन स्टार की एनर्जी को सरवाइव किया था और खुद को कुछ ही सेकंड्स में हील कर लिया था, और एक न्यूट्रॉन स्टार से वास्ट अमाउंट में गामा रेडिएशंस रिलीज होते हैं। तो हाँ, Thor snap भी कर लेता और शायद से वो खुद को पूरी तरीके से हील भी कर लेता। तो अब क्वेश्चन उठता है कि आखिर थॉर ने स्नैप क्यों नहीं किया? तो थॉर तो रेडी था स्नैप करने के लिए, बट टोनी और कैप्टन नहीं चाहते थे कि वो स्नैप करे, क्योंकि उस वक्त थॉर की इमोशनल और मेंटल हालत बहुत ही खराब थी। उसने अपनी मम्मी, पापा, भाई, बहन, दोस्त, घर द्वार सब कुछ खो दिया था। तो अगर वो स्नैप करता तो वह इन सब को वापस लाने की कोशिश करता, जो कि अल्टीमेटली अच्छा नहीं होता। क्या पता टीवीए वाले आते और इसको उठाकर ले जाते। तो अब बात करते हैं कि क्या Superman snap को सरवाइव कर सकता है? तो हाँ, Superman भी स्नैप को सरवाइव कर सकता है, क्योंकि DCU वाला Superman थैनोस या फिर हल्क से तो कई गुना ज्यादा ड्यूरेबल है। तो वो स्नैप भी कर देता और वो खुद को पूरी तरीके से हील भी कर लेता। तो दूसरा सवाल है कि क्या मैजिक सचमुच में Superman की वीकनेस है? तो यहाँ पर मैजिक को Superman की वीकनेस कहना सही नहीं होगा। More like Superman is vulnerable to magic. तो इसको एक एग्जाम्पल से समझिए कि आग हमारी वीकनेस नहीं है। मतलब ऐसा तो है नहीं ना कि आग जलते ही हम लोग पावरलेस हो जाते हैं। हाँ, फायर के आगे हम लोग वनरेबल जरूर हैं, यानी आग हम लोग को जला जरूर सकती है, बट वो हमारी वीकनेस नहीं है। हमारी एक्चुअल वीकनेस क्या है? तो ये सेम चीज Superman के साथ है। क्रिप्टोनाइट और रेड सन उसकी एक्चुअल में वीकनेस है। इनके कांटेक्ट में आते ही Superman एक दहाड़ते शेर से एक भीगी बिल्ली बन जाता है, यानी वो अपनी सारी पावर्स को खो देता है और बस एक नॉर्मल क्रिप्टोनियन बनकर रह जाता है। वहीं जब Superman एक मैजिक यूजर के कांटेक्ट में आता है तो वो अपनी सारी पावर्स को नहीं खोता है, बस उसको मैजिक का यूज़ करके चोट पहुंचाया जा सकता है। होपफुली आपको समझ आ गया होगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। तो अब बढ़ते हैं अपने तीसरी सवाल की ओर, जो कि है कि अगर M C U वाले थॉर और D C U वाले डूम्सडे के बीच में फाइट होगा तो कौन जीतेगा। तो डूम्सडे की स्ट्रेंथ, स्पीड और ड्यूरेबिलिटी सुपरमैन या फिर उससे एक कदम आगे ही है। और जैसा कि हमने मूवी में देखा कि उसके ऊपर अर्थ बेस्ड वेपन का कोई असर नहीं होता, उल्टा वो तो उसको एब्जॉर्ब करके और पावरफुल बन जाता है। बट हमने एक और चीज़ मूवी में देखा कि डूम्सडे को सिर्फ क्रिप्टोनाइट या फिर मैजिकल वेपन्स का यूज करके मारा जा सकता है, और थॉर के पास तो उसकी दो दो मैजिकल वेपन्स स्टॉर्मब्रेकर और म्योनिर है। और अगर वंडर वुमन की तलवार ये कर सकती है तो स्टॉर्मब्रेकर के सिर्फ एक परफेक्ट शॉट से थॉर डूम्सडे का सर धड़ से अलग कर सकता है। और मेरे ख्याल से डूम्सडे थॉर की लाइटनिंग को भी एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, क्योंकि वो भी तो मैजिकल है। और स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी के मामले में भी थॉर डूम्सडे से कम नहीं है, बट कहीं ना कहीं स्पीड के मुकाबले में थॉर डूम्सडे से पीछे रह जाता है। बट यहाँ पर थॉर अपनी बायफ्रॉस्ट का यूज़ कर सकता है डूम्सडे की स्पीड को काउंटर करने के लिए। तो the winner is the god of comedy. तो अब बढ़ते हैं अपने चौथे और आखिरी सवाल की ओर, जो कि है कि क्या सुपरमैन एक न्यूट्रॉन स्टार को सरवाइव कर सकता है जैसे कि थॉर ने किया था। तो इसका आंसर हाँ भी है और नहीं भी। हाँ इसलिए क्योंकि अगर तो उस न्यूट्रॉन स्टार से वो सेम रेडिएशंस रिलीज हो रहे होंगे जो कि एक येलो सन से रिलीज होते हैं, तो सुपरमैन उस न्यूट्रॉन स्टार को सरवाइव किया, उसके अंदर जाकर बैठ भी जाएगा तो उसका एक बाल तक बांका नहीं होगा। बट अगर उस न्यूट्रॉन स्टार से वो सेम रेडिएशंस रिलीज नहीं हो रहे होंगे जो कि एक येलो सन से होते हैं, तो सुपरमैन मर जाएगा, क्योंकि निडावेलियर के आसपास कोई सन मौजूद नहीं है जो कि सुपरमैन को हील करेगी। तो बस भाई लोग वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, और अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो वो कमेंट्स में जरूर पूछिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाकी अगर आपको जानना है कि क्या स्टॉर्मब्रेकर सुपरमैन को कट कर सकती है तो उस वीडियो का लिंक कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वो जरूर चेकआउट कीजिएगा।